देखिए, इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं replication and sharding in MongoDB. ठीक है, सबसे पहले देखते हैं Replication होता क्या है। मान लीजिए क्लाइंट ने रिक्वेस्ट की, हमारे केस में क्लाइंट क्या होता है? शेल, जो हम मोंगो शेल चलाते हैं। अब ये रिक्वेस्ट कहाँ जाएगी? ये जाएगी हमारे MongoDB सर्वर के पास। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, रिक्वेस्ट हमारे पास आई, ठीक है, और हमने वापस उसे डेटा दे दिया कि भाई लीजिए डेटा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन मान लीजिए कल को ये सर्वर बंद पड़ गया तो क्या होगा बताइए? रिक्वेस्ट आएगी लेकिन कोई डेटा नहीं आएगा वापस, तो उस केस में हमें क्या करना चाहिए बताइए? हम एक काम कर सकते हैं, जो डेटा इसमें पड़ा हुआ था ना, वही डेटा हम दो अलग-अलग सर्वर पर डाल देते हैं। ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। जब कोई रिक्वेस्ट आएगी तो ये प्राइमरी सर्वर हमारा उसको रेस्पॉन्स दे देगा वापस, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर ये वाला प्राइमरी सर्वर बंद पड़ जाता है तो ये रिक्वेस्ट चली जाएगी वन ऑफ these servers पर। ठीक है, ये भी बंद पड़ गया ऑब्वियसली, तो इस पर चली जाएगी। तो ये क्या कर रहे हैं हम? हम डुप्लीकेशन ऑफ डेटा कर रहे हैं ना। जो डेटा हमारा इस सर्वर पर पड़ा हुआ था वो मैंने यहां पर भी डाल दिया, वो मैंने यहां पर भी डाल दिया। ये क्या कर रहे हैं? डुप्लीकेशन कर रहे हैं, डुप्लीकेशन ऑफ डेटा। ठीक है, उसी को बोलते हैं Replication. ठीक है, अच्छा, अब ये डुप्लीकेशन करते कैसे हैं? ये हम करते हैं एसिंक्रोनसली। कैसे करते हैं? एसिंक्रोनसली। यानी कि मान लीजिए कोई रीड रिक्वेस्ट आ रही है यहाँ पे, या फिर राइट रिक्वेस्ट जितनी भी आ रही है, हमने ढूंढा और वापस से क्लाइंट को दे दिया। ठीक है, लेकिन मान लीजिए कोई राइट रिक्वेस्ट आई है और अभी नया डॉक्यूमेंट यहाँ पे पटक दिया गया है, तो क्या तुरंत के तुरंत यहाँ मैं डाल दूं? नहीं, सिक्वेंशियल मैनर में चीजें नहीं होती हैं, एसिंक्रोनसली होती हैं, ताकि जो रिक्वेस्ट आई थी उसका रेस्पॉन्स को हम प्रायोरिटाइज करें, ना कि Replication को प्रायोरिटाइज करें। Replication तो हम एसिंक्रोनसली करते हैं, हम बोल देंगे कि भाई दो बजे रोज का करना है, Replication करना है, डुप्लीकेशन करना है, या फिर बोल देंगे कि हर तीन मिनट बाद कर दीजिए। ठीक है, हर तीन मिनट बाद ये चेक होगा डेटाबेस सर्वर, और जो डेटा इसमें है वो इसमें भी और इसमें भी पटक दिया जाएगा। ठीक है, तो इसका फायदा क्या है? पहला जो फायदा है वो है भाई फॉल्ट टॉलरेंस। ठीक है, अगर कोई फॉल्ट आ जाता है तो क्लाइंट हमेशा खुश रहेगा। क्यों? क्योंकि उसको पता ही नहीं है फॉल्ट आया है, डेटा तो रेप्लिका से आ रहा है, उसको मतलब क्या है, उसे डेटा चाहिए सर। ठीक है, तो फॉल्ट आता भी है तब भी रेस्पॉन्स मिलता रहेगा क्लाइंट को। यहाँ पर क्लाइंट कौन था अभी तक? मोंगो शेल, जो हम शेल चलाते थे, लेकिन कल को ऑब्वियसली आपकी एप्लीकेशन हो सकती है। अच्छा, एक तो फॉल्ट टॉलरेंस हो गया है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिएगा यहाँ पर हम एक और काम कर सकते हैं। मान लीजिए रीड कॉल्स बहुत सारी आ रही हैं एंड एक दो राइट कॉल्स भी आ रही हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हो सकता है ये जो प्राइमरी नोड है ये बिजी हो जाए टू हैंडल रीड कॉल्स, तो राइट में टाइम लग जाएगा। तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर, हम यहाँ पर रीड कॉल्स को रिडायरेक्ट कर देंगे to one of these replica, ठीक है, कि भाई आप हैंडल कीजिए, इनमें से कोई सा हैंडल कर लेगा रीड कॉल्स को और राइट कॉल्स को हैंडल कर लेगा हमारा प्राइमरी नोड, ठीक है। एक ये तरीका है, ठीक है। तो ये कुछ फायदे हैं Replication के, ठीक है। हमने देखा Replication कैसे किया जाता है और हमने देखा फायदा क्या होता है Replication के। अब देखते हैं Sharding, ठीक है, Sharding पढ़ते हैं। अब देखेगा, मान लीजिए ये आपका लैपटॉप है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसमें है भाई एक टीबी हार्ड डिस्क या फिर एसएसडी मान लीजिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आपने ये सर्वर बनाया हुआ है, डेटाबेस सर्वर बनाया हुआ है अपनी Website के लिए, ठीक है। एक टीबी बहुत ज्यादा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपकी जो Website है उसमें बहुत सारा ट्रैफिक आने लगा एकदम से, और हुआ क्या कि जो एक टीबी है ये कम पड़ गई। तो आपने क्या किया, आपने इसी लैपटॉप को मॉडिफाई करा लिया, आपने ये दस टीबी करा लिया, ठीक है। लेकिन छह महीने बाद आपको पता चला कि वो भी कम पड़ रहा है, ठीक है। आपने क्या करा लिया, आपने सौ टीबी करा लिया, मान लेते हैं, करा लिया। फिर आपको एक साल बाद पता चला कि ये भी कम पड़ रहा है, तो क्या करोगे आप, सौ टीबी कर तो लिया, साथ साथ रैम भी बढ़वाते जा रहे हो। एक लिमिट तो होगी ना इस मशीन की, एक लिमिट होगी ना कि भाई इसकी रैम ना चौसठ जीबी मैक्स हो सकती है, ऐसा करके। तो इस सिनेरियो में क्या करेंगे, देखो अभी जो हो रहा है ना, अभी जो हम कर रहे हैं इसको बोलते हैं हम Vertical Scaling. एंड हमने देखा कि Vertical Scaling क्या होती है, लिमिटेड होती है, ठीक है। तो इसी वजह से, इसी वजह से हम पढ़ने जा रहे हैं Horizontal Scaling, ठीक है। एंड Horizontal Scaling अचीव की जाती है with the help of sharding. Horizontal scaling का मतलब यह है कि भाई अब क्या करेंगे, अब हम अब हम मल्टीपल मशीन्स ले आए, अब हम मल्टीपल मशीन्स ले आए हैं, एक ही मशीन की ऐसी तैसी नहीं कर रहे। तो जो मान लीजिए एक तरह से मान लीजिए मेरा था मान लीजिए तीन टीबी डेटा, ठीक है, तो मैं एक यहाँ पटक दूंगा, एक यहाँ पटक दूंगा एंड एक पटक दूंगा इस मशीन पर, ठीक है। ये Replication नहीं है, ये Replication बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर क्या है, ये जो डेटा है तीन टीबी का, ये डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है, ठीक है, बांट दिया गया है कि लो भाई एक तिहाई आप ले लो, एक तिहाई आप ले लो एंड एक तिहाई आप ले लो, ठीक है। डुप्लीकेशन कतई नहीं है। हाँ, इंटरनली ये डुप्लीकेट हो सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इंटरनली इसके पीछे हम, ठीक है, इसके पीछे हम कितने भी लैपटॉप रख दो रेप्लिकेट करने के लिए, कितने भी रख दो भाई, कितने भी रख दो, ठीक है, वो तो हमने पढ़ लिया है। लेकिन यहाँ पर क्या कर रहे हैं हम, यहाँ पर हम Sharding कर रहे हैं, तीन टीबी डेटा को तीन शार्ड्स में डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है, पहला शार्ड, दूसरा शार्ड एंड तीसरा शार्ड। तो अब आप सोच रहे होंगे कि मान लीजिए कोई राइट की कॉल आई, राइट की कॉल आई कि भाई इंसर्ट करना है, तो MongoDB के अंदर हमें एक राउटर प्रोवाइड होता है मोंगो एस करके। मोंगो एस राउट करता है इस डॉक्यूमेंट को to one of these servers, ठीक है। फिर जब रीड की कॉल आएगी तो उसको पता होगा कि उसको कहां जाना है, कौन से सर्वर पर जाना है। अब देखिए, कभी भी developer इस काम को नहीं करेगा, डीबी एडमिन ही काम करता है, लेकिन फिर भी एक ओवरव्यू दे देता हूं। कोई भी आपका जो डॉक्यूमेंट होगा ना, जैसे मान लीजिए ये है कि नेम लिखा हुआ है मैंने, मान लीजिए इस तरह के डॉक्यूमेंट्स हैं हमारे एक कलेक्शन में जिसका नाम है स्टूडेंट्स। ठीक है, स्टूडेंट्स कलेक्शन है और डॉक्यूमेंट्स की शक्ल आपके सामने है। अच्छा, अब ये कलेक्शन मेरे को क्या करना है, मेरे को ये कलेक्शन शार्ड करना है। ठीक है, तो जब आप इस डॉक्यूमेंट को मान लीजिए इंसर्ट कर रहे होंगे, ठीक है, तो मोंगो एस जो राउटर है जो कि प्रोवाइड करता है MongoDB, इसको पता होना चाहिए कि भाई ये जो आपका कलेक्शन है उसमें sharding की कौन सी है, यानी कि किसके बेसिस पे ग्रुपिंग करूं मैं। समझ रहे हैं बात को। मान लीजिए आपके तीन सर्वर्स हैं, ये तीन सर्वर्स हैं, मान लीजिए ये मान लीजिए सर्वर ए हो जाएगा, ये बी सर्वर हो जाएगा एंड ये हो जाएगा सी सर्वर। तो जब ये डॉक्यूमेंट जाएगा मोंगो एस के पास, तो मोंगो एस को पता होना चाहिए कि मेरे को किस बेसिस पर, मेरे को किस बेसिस पर ये भेजना है to one of these servers, A पे भेजूं या बी पे भेजूं या फिर सी पर भेजूं। तो वही लिखा हुआ यहाँ पर मैंने एस एच, जो कि है शेल हेल्पर, जो कि प्रोवाइड करता है MongoDB. शार्ड कलेक्शन, डेटाबेस का नाम, डॉट कलेक्शन का नाम, एंड then sharding की वन। sharding की क्या है ये दे दीजिए, ग्रुप भी दे सकते हैं फील्ड्स का या फिर एक ही फील्ड दे दीजिए। तो यहाँ पे लिख दूंगा नेम इक्वल वन, ठीक है, नेम इक्वल वन। तो इसका मतलब क्या जाएगा कि इस स्टूडेंट्स कलेक्शन में, ठीक है, sharding की जो होगी वो होगी फील्ड नाम, ठीक है। तो जब भी कोई डॉक्यूमेंट जाएगा मोंगो एस के पास तो मोंगो एस समझ जाएगा कि मेरे को नाम पर sharding करनी है, तो ये मोंगो एस समझदार है। तो देखो ये कैसे कर लेगा, जैसे यहाँ पे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में कर सकता है कि भाई ए से लेकर जेड है अल्फाबेट्स, तो मेरे को इसको तीन हिस्से में बांटने हैं, ठीक है। मान लीजिए मेरे को अभी ए बी सी डी, तो मैं क्या लिखूं यहाँ पे, मान लीजिए ए से आई तक ए पर चले जाएंगे, ठीक है, और देन जे से पी तक मान लीजिए यहाँ चले गए, बाकी सी पर चले गए, ठीक है। मैंने देख लेना इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, ठीक है, 26 डिवाइडेड बाय 3 करके इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो जाना चाहिए। तो आपको ऐसे ही sharding की चूज करनी पड़ेगी ऑब्वियसली कि जो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड हो, क्योंकि हमने यहाँ पे 26 डिवाइड बाय 3 कर दिया, ये नहीं कि सारे क्या आ रहे हैं भाई ऊपर ही आ रहे हैं, ए बी सी डी के नाम के बंदे ही आ रहे हैं सारे, ऐसा नहीं होना चाहिए। वीडियो समाप्त। नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको इस कार्ड पर मिल जाएगी।